तो आज हम जो डिस्ट्रिक्ट पढ़ने जा रहे हैं वो है आपकी चंबा। तो हम ऑलरेडी इसको हिस्ट्री वाले चैप्टर में कवर कर चुके हैं मेन मेन पॉइंट्स। तो आज हम इसको पूरा आपका ब्रीफ में देखेंगे। हम ये जो है लेक्चर दो, अ, पार्ट्स में रखेंगे because थोड़ा लेंदी है, ठीक है। तो लेट्स मेक श्योर कि आज हम ज्यादा से ज्यादा कंप्लीट कर दें। तो लेट्स स्टार्ट। तो चंबा जो है वहां पे मैंने ऊपर ही एक पॉइंट लिख रखा है कि इसके जो रूलर्स है वो सूर्यवंशी डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं, because, अ, एक बार ये पेपर में क्वेश्चन आ रखा है सूर्यवंशी चंद्रवंशी ये आएंगे टॉपिक्स, तो आपको ये याद रखना है कि चंबा जो है वो सूर्यवंशी लाइन से बिलोंग करते हैं। तो इंपॉर्टेंट यहाँ पे माउंटेन सिस्टम्स है। हाथीधार हमने कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में भी ये कवर कर लिया है कि हाथीधार जो है वो आपकी चंबा और कांगड़ा के बीच का बॉर्डर बनाती है। तो ये एक स्नोलेस रेंज है, ठीक है। आपके लिए दो पॉइंट्स यहाँ पे ये है कि पांगी और जास्कर रेंजेस के बीच में है आपका चिनाब वैली, ठीक है। पांगी एंड जास्कर रेंजेस के बीच में है आपका चिनाब वैली। एंड माना जाता है, माना जाता है कि यहाँ पे ये फैक्ट है कि आपका जो हाथीधार और धौलाधार है इसके बीच में है आपकी Beas valley. Very important point याद रखना। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट आपका जो है पांगी रेंज, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं पांगी रेंज, हमने ज्योग्राफी में पढ़ रखा है। तो हाथीधार आप क्या हो गया, कांगड़ा और चंबा के बीच में जो आपका बॉर्डर बना रहा है वो हाथीधार, और दूसरा आ गया आपका पांगी रेंज। पांगी रेंज जो है वो आपके, अ, मिड हिमालयन रेंजेस का एक इंपॉर्टेंट रेंज है, ठीक है। इनर हिमालय का पार्ट है ये पांगी रेंज, ठीक है। इसको पांगी और कुछ जियोलॉजिस्ट इसको पीर पांजल भी कहते हैं, ठीक है। ये आपके ईस्ट ऑफ बुशहर से एंटर करती है और then dividing Kullu from Lahaul and Spiti. ये जो पांगी रेंज है आपके कुल्लू एंड लाहौल स्पीति को डिवाइड करके एंटर कर जाती है आपके चंबा में from western border of Bara Bhangal. Bara Bhangal जो आपके कांगड़ा में है, तो वो बोल रहे हैं उस एरिया से जो है आपके कुल्लू, यहाँ पे कांगड़ा, यहाँ पे लाहौल स्पीति और यहाँ पे चंबा, तो वो बोल रहे हैं कि यहाँ से बॉर्डर बना के बड़ा भंगाल से ये आपके चंबा में एंटर कर जाती है, वेस्टर्न बॉर्डर ऑफ बड़ा भंगाल। तो this range divides Chamba into two unequal parts. Make sure आपको ये पॉइंट याद है कि two unequal parts, unequal parts में जो है वो चंबा को ये जो पांगी रेंज है वो आपके डिवाइड कर देती है। जो इस, अ, रेंज पांगी रेंज का जो नॉर्थ पार्ट है उसको पांगी बोलते हैं, नॉर्दर्न पोर्शन। जो पांगी है उसको माना जाता है कि वो प्लेस थी जहां पे पॉलिटिकल ऑफेंडर्स को बैनिश किया जाता था। मतलब अगर कोई पनिशमेंट के तौर पे किसी को कहीं भेजना चाहता था तो वो पांगी भेजा जाता था। अगर कोई भी उस टाइम पे कोई, अ, पनिशमेंट, पनिशेबल ऑफेंस करता था तो उनको जो है पांगी भेजा जाता था। इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक और पॉइंट है कि वो बोल रहा है कि जिस पार्ट पॉइंट पे आपके जो है पांगी जो है वो चंबा को एंटर करती है, वहीं से वो एक साउथर्न ब्रांच जो है वो निकाल देती है, जिसको हम मणिमहेश ब्रांच भी कहते हैं। आप सभी को पता होगा कि इसी एरिया में अगर हम चंबा मान के चले तो यहाँ पे आपके भरमौर तहसील है जहाँ पे मणिमहेश रेंज है, तो वो पांगी जो रेंज है उसी का जो है वो बोला जाता है कि उसकी पांगी रेंज की वो off shoot off off branch है, जिसको वो साउदर्न उसमें एरिया में निकाल देती है, ठीक है। इंपॉर्टेंट डगानीदार, फिर एक इंपॉर्टेंट आ रही ढगानीदार, ढागनीदार, ये जो है आपके चंबा और आपके जम्मू का जो है बॉर्डर बनाती है, ठीक है। ये जो है this range forms the border between Chamba and Bhaderwah of Jammu, very important. हम एक पास भी पढ़ चुके हैं, क्या है इस पास का नाम? हाँ जी, पाडरी पास, ठीक है। चंबा और को जो जम्मू से कनेक्ट करता है that is your Padri pass, ठीक है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट यही है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि जो पांगी और डगानी धार है वो जो है सिलुरियन रॉक्स कॉन्ग्लोमरेट से बने हुए हैं, जैसे शिट, स्लेट्स और बिलियानी। ये आप जो है अपने ज्योग्राफी वाले चैप्टर्स में पढ़ोगे आपको वहाँ पे मिलेगा कि ये जो सारे है वो आपके स्टोन्स के पार्ट है। तो यहाँ पे जो है हमारे को ये पॉइंट्स जो मिलते हैं, हम ऑलरेडी इसको जो है हमारे टर्शरी रॉक्स वाले चैप्टर में कर चुके हैं कि हमारा जो, जो जियोलॉजिकल जो स्ट्रक्चर्स हमने पढ़ रखा है, जियोलॉजी पढ़ रखी है हिमाचल की, वहाँ पे हम पढ़ चुके हैं कि चंबा एक ऐसी डिस्ट्रिक्ट है जो जो है आपके हिमाचल, पूरे हिमाचल से अलग ही किसी और ही टेक्सचर स्ट्रक्चर्स की रॉक्स से एफिलेटेड है। तो यहाँ पे वो दे रखा है। Next important Zanskar range, Zanskar range जो है वो ग्रेनाइट की कंपोज है, ठीक है, जेनेसिस और ग्रेनाइट की बनी हुई है, मेक श्योर आपको ये याद रहे। जो जास्कर रेंज है वो बाउंड्री बनाती है Chamba and Lahaul and Kullu and Lahaul. तो यहाँ पे बोला जाता है कि चंबा और लाहौल और कुल्लू एंड लाहौल की जो बाउंड्री है वो जास्कर रेंज की स्पर्स से बनी हुई है। इंपॉर्टेंट चंद्रभागा जो है वो आपकी, आपकी लाहौल एंड स्पीति में जो है वो ओरिजिनेट होती है। चंद्रा और भागा अलग है, दोनों आपकी मिलती है। बारालाचा पास से ये दो नदियां, दो लेक्स के थ्रू ये निकलती है। चंद्र चंद्रताल से, आपकी भागा से सूरजताल से भागा, ये आपकी टांडी में निकलती है एंड then फिर आगे की तरफ फ्लो करके ये आपकी चंबा में एंटर करती है थिरोट में। तो वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आपकी जो चिनाब चंद्र चंद्रभागा रिवर है ये जो है आपकी एंटर करती है चंबा में थिरोट में, ठीक है। Then ये आगे जो है चलती है और यहाँ पे माना जाता है कि इसी रिवर में जो है जब ये चंबा में एंटर कर देती है चिनाब तो यहाँ पे जो है गोल्ड भी मिलता है स्मॉल क्वांटिटी में। तो ट्रिब्यूटरीज जो है इसकी मियार नाला, सेंचू नाला हम ऑलरेडी जो है रिवर्स वाले चैप्टर में कवर कर चुके हैं। काइंडली आप दोबारा से रिवर्स वाले चैप्टर पे जाके इसको रिवाइज कीजिए, तो इम्पोर्टेंट है आपके लिए। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज है छोबिया, कलेचू, छेनी और सच। ये पासेस भी अगर आपको याद हो तो छोबिया पास, सच पास, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पासेस है। कलेचू, ठीक है, very important. Next Ravi, Ravi जो है वो इंपॉर्टेंट रिवर है यहाँ की, इसको जो है ईरावती और रौती भी कहते हैं। इरावती और पुरुषनी, रौती, ये सारे इनके नेम्स है। बुद्धिल और टुंडा जो है इसकी मेन ट्रिब्यूटरीज है और इसकी लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी जो है वो आपकी सियूल है। ये आपकी रावी जो है वो आपकी डिस्ट्रिक्ट को लीव करती है खेरी पे। और मनी महेश का जो फेयर है, राधा अष्टमी का फेयर मंथ ऑफ सितंबर में मनाया जाता है यहाँ पे, ठीक है। मनी महेश जो आपका लेक है वहाँ पे जो है राधा अष्टमी का फेयर मनाया जाता है मंथ ऑफ सितंबर में।
लेट्स कंटिन्यू हमारे हिस्ट्री के साथ। तो हिस्ट्री वाला चैप्टर जो है वो आपका यही है कि यहाँ हिस्ट्री का पार्ट जो है चंबा का वो कुछ ऐसा है कि यहाँ पे जो है जितना भी आपका प्रिंसिपल अथॉरिटी मिली है वो वंशावली से मिली है। वंशावली एक काइंड ऑफ रिकॉर्ड्स है जहाँ पे जो है हर राजा का नाम लिखा होता था, कोई राजा मरता था तो उसके बेटे का नाम उसमें लिखा होता था, तो वहां से हमारे को चंबा के जो है वो रूलर्स के नाम पता चलते हैं। Copper grant, copper plates grant जो है वो यहाँ पे मानी जाती है कि इसमें जो है राजतरंगिणी में ये लिख रखा है कि कॉपर ग्रांट जो थी वो जो चंबा के रूलर्स थे उन्होंने इशू की थी, जो यहाँ पे राजतरंगिणी से पता चलता है, जिसकी जो फिगर्स है वो हमारे को राजतरंगिणी से पता चलती है। तो यहाँ पे लिख रखा है कि copper plates grants issued by the early rulers of Chamba whose name figure is Rajatarangini are still, uh, still preserved. तो जिन भी कॉपर प्लेट जो है अर्ली रूलर्स ऑफ चंबा के टाइम पे जो इशू हुई है उनके जो मेंशन्ड है वो हमारे को राजतरंगिणी में मिलते हैं, जो आज की डेट में भी जिनको प्रिजर्व करके रखा हुआ है। यहाँ की रॉक इंस्क्रिप्शन है वो सबसे एंशिएंट है, और अगर हम देखें तो यहाँ पे जो सबसे ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन है वो गुप्ता कैरेक्टर की है, सेवन सेंचुरी में जो है वो मिली हुई है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये याद रखना कि सेवन सेंचुरी में जो है आपके गुप्ता कैरेक्टर की ओल्डेस्ट कैरेक्टर की ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन जो है वो मिली है, वो है रॉक इंस्क्रिप्शन। इंस्क्रिप्शन भी याद रखना कि कौन सी है, स्टोन इंस्क्रिप्शन है कि रॉक इंस्क्रिप्शन है कि कैसी केव इंस्क्रिप्शन है, ऐसे क्वेश्चंस जो है एग्जाम में आए हुए हैं। तो अर्ली हिस्ट्री अगर हम देखें तो टेंथ से इलेवेंथ सेंचुरी के बीच में Thakurs of upper Chamba, Chandra and Bhaga valley came under the control of Chamba. तो यहाँ पे बोले जाते हैं कि चंबा और चंद्र और भागा वैली के जो ठाकुर थे वो माने जाते हैं कि चंबा के कंट्रोल में आ गए थे टेंथ से इलेवेंथ सेंचुरी के बीच में। और यहाँ पे जो है कुछ Thakurs of Ranas, the reference to the Thakurs and Ranas on the old copper grants and slab inscription of Chamba prove that down to the twelfth century they have lost nothing. वो बोलते हैं कि जो भी हमारे को कॉपर प्लेट और स्लैब इंस्क्रिप्शन मिले हैं चंबा से, जहां पे ठाकुर और राणा के रेफरेंस किए गए, वहां पे बता रखा है कि बारह सेंचुरी तक जो है चंबा ने कुछ भी लॉस नहीं किया था। मतलब चंबा जो उससे पहले जो है सारी स्टेट्स, प्रिंसली स्टेट्स किसी ना किसी से लड़ाई करके कुछ ना जीत रही थी, कुछ हार रही थी। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि ट्वेल्थ सेंचुरी तक जो है चंबा ने कुछ भी खोया नहीं था। लास्ट कॉपर प्लेट जो है वो हमें मिलती है which the Ranas are mentioned is that of, जिस कॉपर प्लेट में लास्ट कॉपर प्लेट में राणा का मेंशन्ड है वो है आपके राजा असतवर्मन के टाइम पे मिलती है। वेरी इंपॉर्टेंट कि राजा असतवर्मन के टाइम पे लास्ट कॉपर प्लेट मिलती है जहां पे ठाकुर और राणा, राणास का मेंशन है, सॉरी राणास का मेंशन है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट मैं इसलिए बोल रही हूँ, ठाकुर मैंने इसलिए मिस किया एंड सॉरी इसलिए बोला क्योंकि ठाकुर जो है वो हमारे चंबा में बहुत कम है, ठीक है। चंबा में जो है ठाकुर की जो फैमिलीज थी वो कम है। दो ही ऐसे परगना थे जहां पे वो रहते थे, Behra and Killar. Very important, Behra and Killar Pargana ही ऐसे एरियाज थे जहाँ पे जो ठाकुर फैमिली रहती थी। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जब लोकल डायलेक्ट में जो है एक सॉन्ग गाया जाता है, ठीक है, जिसमें जो है हमीर बरदाम का नाम है, जिसने जो है कुल्लू के राजा को हराया था, तो उसके हराने के उसमें डायलेक्ट में जो है एक लोकल जो डायलेक्ट में गाना गाया जाता है, तो याद रखना Hamir Bardam. Next formation of Chamba जो है वो बोला जाता है कि सिक्स सेंचुरी एडी में जो है इसकी फॉर्मेशन हुई है। राजा जो है वो सूर्यवंशी लाइन से बिलोंग करते हैं और यहाँ के जो मेरू है उन्होंने जो है टाउन ऑफ भरमौर को फाउंड किया था और इसको जो है अपनी नई कैपिटल बनाया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक आ, आ, इंसान आते हैं मारू, ठीक है, तो मारू कहा जाता है बहुत ही रिलीजियस डिवोटी थे और थोड़े टाइम बाद इनके जो थे तीन बेटे थे, जिनमें से एक बेटे को इन्होंने एंसेस्ट्रल होम दे दिया था, एक बेटे को इन्होंने, एक बेटे इनके माउंटेन्स ऑफ कश्मीर की तरफ चल गए थे और तीसरे जो बेटे थे वो जो है यहाँ पे चंबा में रुके थे। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट यही है कि कौन से राजा है जिनके टाइम पे जो है वर्मन सफिक्स जो है फर्स्ट टाइम यूज किया गया है, वो है आदित्य वर्मन। ये आदित्य वर्मन जो थे वो ग्रेट ग्रैंड फादर थे मेरू वर्मन के, ठीक है, तो वही वही मेरू वर्मन है जिन्होंने जो है आगे जाके अपनी बाउंड्रीज एक्सटेंड की, ठीक है, और शक्ति देवल देवी का जो आइडल है उनको जो है इंस्टॉल किया कंकेस्ट की वजह से। तो यहाँ पे ये भी बोला जाता है कि इन्हीं के टाइम पे जो है एक स्टोन इंस्क्रिप्शन मिलता है, ठीक है, गन पे, जो किसने आशधा ने इरेक्ट किया था। माना जाता है कि मेरू वर्मन के टाइम पे जो है एक स्टोन इंस्क्रिप्शन जो है वो इंस्क्राइब किया गया है गन पे, इरेक्ट किया था आशधा ने। Very important time. Meru Varman के टाइम जो है कुल्लू के साथ जो है मेरू वर्मन की लड़ाई होती है। तो चंबा जो है मेरू वर्मन के टाइम पे कुल्लू के साथ जो है वो वॉर पे होता है। तो कुल्लू के राजा होते हैं दतेश्वर पाल, वेरी इंपॉर्टेंट याद रखना। यहाँ पे जो है वो मेरू वर्मन जीतते होते हैं, जीत रहे होते हैं, तो वो कुल्लू को अपने अंडर कर लेते हैं। तो इंपॉर्टेंट यहाँ पे टेंपल जो है वो मणि महेश का मेरू वर्मन ने बना रखा है, लक्षणा देवी टेंपल, गणेश नरसिंह टेंपल जो है वो इन्होंने बना रखे हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सूरजमुखी श्राइन जो है भरमौर पे उन्होंने, ये भी उन्होंने बनाया है, ठीक है। और गुग्गा जो है इनके टाइम पे जो है मास्टर क्राफ्ट्समैन थे, वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आते हैं अजय वर्मन। अजय वर्मन के टाइम पे एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, तो गद्दी जो है वो अजय, अजय वर्मन के टाइम पे ही आपके भरमौर में सेटल हुए थे। Next important Lakshmi Varman. Lakshmi Varman से इंपॉर्टेंट और फैक्ट ये है कि इनके टाइम पे जो है एपिडेमिक जो होता है वो ब्रोक हो जाता है स्टेट में, जिसकी एडवांटेज जो है वो तिब्बतियंस लेते हैं। तिब्बतियंस को उस टाइम पे कीरा बोलते थे, तो कीरा जो है लक्ष्मी वर्मन के टाइम पे जो है वो एपिडेमिक जो ब्रोक होता है उसकी वजह से जो है वो एडवांटेज लेते हैं और इस एरिया को ऑक्यूपाई कर लेते हैं। और इसी टाइम जो है वो बैजनाथ को भी ऑक्यूपाई कर लेते हैं। और इसीलिए आप सभी को अगर पता हो तो बैजनाथ को कीरा ग्राम भी बोला जाता है, वो इन्हीं की वजह से बोला जाता है, क्योंकि कीरा जो तिब्बतियंस थे उन्होंने इस एरिया को भी इन्वेड किया हुआ था।
तो कुल्लू जो है वो मेरू वर्मन के टाइम तक जो था वो आपके मेरू वर्मन से आगे के टाइम तक जो है कुल्लू जो है वो आपके चंबा के पास रहा। बट जैसे ही लक्ष्मी वर्मन की डेथ हुई तो आपके लक्ष्मी वर्मन के बाद जो है कुल्लू के राजा थे, उन्होंने जो अपने आप को छुड़वा लिया था चंबा से। तो मतलब मेरू वर्मन से लक्ष्मी वर्मन के टाइम के बीच आपके कुल्लू जो है वो चंबा के पास था, बट लक्ष्मी वर्मन की डेथ के बाद जो है कुल्लू को छुड़ा लिया जाता है and regained it independence. Sahil Varman next आपके राजा आते हैं साहिल वर्मन। इनके टाइम पे फिर से 12 साल तक आपकी वॉर जो थी वो आपके कुल्लू के साथ छिड़ गई। इन्होंने जो है ब्रह्मपुरा से अपनी जो कैपिटल है सीट जो है उसको चेंज कर दिया चंबा टाउन पे। ये चंबा टाउन वही है जो मेरू वर्मन ने फाउंड की थी, तो इन्होंने जो है ब्रह्मपुरा से कैपिटल जो है वो चंबा में चेंज कर दी। इन्हीं के एक्सेशन के बाद जो है वो 84 योगी जो है इनके टाइम पे विजिट किए थे और माना जाता है कि इनका कोई बेटा नहीं था तो उन्होंने इनको वरदान दिया था और जिनके साथ उनकी बेटी भी हुई थी, जिसी के नाम पे माना जाता है कि ये चंबा का टाउन जो है इनका नाम जो है आगे जाके चंपा, चंबा पड़ा। तो ही slew all petty Ranas of Ravi valley. तो रावी, रावी वैली में जितने भी रानाज रह रहे थे उनको जो है इन्होंने सबने हराया। किसकी मदद से? चरपथनाथ। तो चरपथनाथ की मदद से इन्होंने जो है रावी के जितने भी पेटी रानाज थे उनको हराया। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि वो जो टाउन चंबा है वो जो इन्होंने फॉर्म किया था, मतलब फॉर्म तो मेरू वर्मन ने किया था, पर वो जो एरिया था वो इन्होंने जो है एक ब्राह्मण से लिया था। तो माना जाता है कि वो ब्राह्मण ने ये बोला था कि सर आप जो है आप एक प्रॉमिस कीजिए, मैं आपको ये तबला दूँगा और जब आप हर शादी पे जो है आठ चकली जो है वो दोगे। तो चकली जो है वो चंबा के कॉपर कॉइन से, ये क्वेश्चन पेपर में आ रखा है। तो आठ चकली जो है वो चंबा के कॉपर कॉइन है। तो ये ब्राह्मण ने बोला था कि आपको हर शादी पे जो आठ चकली देने पड़ेंगे तभी मैं आपको ये जगह दे सकता हूँ। तो इसीलिए जो है ये जो जगह है टेरिटरी ऑफ चंबा, जहाँ पे चंबा टाउन है या चंबा एरिया है, ये जो है किसी ब्राह्मण से लिया हुआ था। सूही का मेला जो है हम ऑलरेडी देख चुके हैं। ये साहिल वर्मन की वाइफ ने अपने आप को दान कर दिया था क्योंकि उनके एरिया में जो पानी नहीं आता था, इसकी वजह से जो है वो माना जाता था कि जब तक इनके एरिया में कोई अपने आप को दान नहीं करेगा तब पानी आएगा। तो उससे से रिलेटेड ये मेला है कि इनकी जो वाइफ थी नैना या सुनैना, उन्होंने जो है अपने आप को जो है न्यौछावर कर दिया था और जैसे ही उन्होंने अपने आप को दान दिया वैसे ही क्या हो गया, वहाँ पे पानी आ गया। तो उसी से रिलेटेड ये फेयर है सूही फेयर। यहाँ पे जो है वुमेन्स और चिल्ड्रन, वुमेन और चिल्ड्रन अलाउड है, वही इस पे फेयर में जाते हैं। तो उसका जो श्राइन है आपका सूही मेला टेंपल का, वो जो है रानी शारदा जीत सिंह की वाइफ जो रानी थी उन्होंने जो है उसको कंस्ट्रक्ट कराया है। साहिल वर्मन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टेम्पल्स है Lakshmi Narayan, Kameshwara temple, Chandragupta temple, इंपॉर्टेंट है। और माना जाता है कि इन्हीं ने क्या किया था, चरपतनाथ जो उनके टाइम पे योगी थे, फेमस योगी थे, जिनकी वजह से जो है राणास को हराया भी गया था, उनका जो as a honour of him, Charpatnath के ऑनर में जो है इन्होंने अपने कॉइन्स पे जो थे वो पियर्स्ड ईयर का जो है सिंबल जो है वो बनाया था। तो हर्मेस गोटिस के अकॉर्डिंग जो साहिल वर्मन थे वो जो थे गुर्जरा प्रतिहारा के टाइम पे जो राइज हुए और वो उनके टाइम पे जो है वो मिलिट्री गवर्नर हुआ करते थे, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट सलवाहन वर्मन, सलवाहन वर्मन के टाइम पे तीन कॉपर प्लेट्स मिली है, दो मिली है साई और टीसा परगना पे, और चूरा जो है वो रिवील किया जाता है कि चूरा उस टाइम पे जो है बशोली का पार्ट था। Very important, Chura was then part of Basholi, और यही जो है बशोली का पार्ट जो चूरा है ये आपका बोन ऑफ कंटेंशन होता था बशोली और चंबा के बीच में। हम आगे पढ़ेंगे कि चूरा जो है वो कैसे जो है हमेशा जो है बशोली और चंबा के बीच में बोन ऑफ कंटेंशन था। तो इस यहाँ पे प्लेट से पता चलता है कि ये चूरा एरिया जो था ये बशोली के पास हुआ करता था। इंपॉर्टेंट फैक्ट एक और है कि अनंत देव ऑफ कश्मीर ने चंबा को इन्वेड किया था इलेवेंथ सेंचुरी में। ललित वर्मन के टाइम पे दो स्लैब्स मिली है, देहरी कोठी और सालही में, जहां पे इन्होंने पंगी, जहां पे जो है पांगी को पंगटी लिखा हुआ है। Important next Pratap Singh Varman. Pratap Singh Varman के टाइम पे, अब इससे पहले चंबा जो है वो कुल्लू के साथ लड़ रहा था, अब प्रताप सिंह वर्मन के टाइम पे चंबा जो है वो कांगड़ा के साथ लड़ रहा था और कांगड़ा के राजा थे चंद्रपाल। इंपॉर्टेंट यही है कि during the Guler was occupied by Chamba, contemporary of Akbar. इस टाइम पे क्या हुआ, गुलेर ने को, अ, war broke with Chamba and Kangra. तो इस वॉर में जो है वो कांगड़ा से जो है चंबा जो है वो गुलेर जो है वो ऑक्यूपाई कर लेता है। ये जो है अकबर के कंटेम्प्रेरी होते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। प्रताप सिंह वर्मन जो होते हैं वो अकबर के कंटेम्प्रेरी होते हैं। इनके ही टाइम में जो है वो चंबा जो है वो मुगल्स की ट्रिब्यूटरी बनता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट प्रताप सिंह वर्मन। इन्हीं के टाइम पे जो है टोडरमाल को भेजा जाता है जब आपकी बिधि चंद वाले टाइम पे लड़ाई हो रही होती होती है, तो उस टाइम पे अकबर जो है टोडरमाल को ऑर्डर करते हैं कि जाइए और उस वाले एरिया से कुछ कुछ एरिया जो है हमारे अंडर लेके आइए। तो टोडरमाल जो है वो चंबा से रेहलू, चहरी और गरोह लाते हैं और कांगड़ा से 66 विलेजेस। तो यहाँ पे जो है इन्हीं के टाइम पे प्रताप सिंह वर्मन के टाइम पे सफिक्स जो है सिंह जो है वो यूज होना शुरू होता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट राजा होते हैं जनार्दन। जनार्दन जो होते हैं war between him and Raja of Nurpur. तो चंबा के जनार्दन और राजा ऑफ नूरपुर के बीच में जो है वो लड़ाई छिड़ जाती है। वेरी इंपॉर्टेंट, 12 साल तक ये लड़ाई चलती है। राजा ऑफ नूरपुर आपके सूरजमाल होते हैं, ठीक है। सूरजमाल जो है वो क्या करते हैं, इंपीरियल, अ, फोर्सेस जो है उनके अगेंस्ट जो है क्या कर देते हैं, अ, रिबेल कर देते हैं। आप सभी को अगर ये, अ, स्टोरी नहीं पता है तो काइंडली आप कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट भी देखिए और हिस्ट्री भी देखिए, अगेन रिपीट कर करके आप लोगों को समझ आएगा, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं।
कि का जब जहांगीर जो है आपके कांगड़ा फोर्ट पे इन्वेजन करने जाता है तो वो सूरजमाल को भेजता होता है, दो दो बारी भेजता है। सूरजमाल हमेशा जो उनके साथ असिस्ट कर रहे होता है उनके साथ लड़ने लग जाता है और एंड में सूरजमाल जो है वो जहांगीर के अगेंस्ट ही लड़ाई छेड़ देता है। कांगड़ा फोर्ट को इन्वेजन, कांगड़ा फोर्ट की इन्वेजन जो है वो रह जाती है। बट एंड में सूरजमाल के बाद उनके भाई जो जगत सिंह होते हैं नूरपुर के, वो हेल्प करते हैं मुगल्स की आपके कांगड़ा फोर्ट को सीज करने में राय रयान सुंदर दास के साथ। तो यहाँ पे वही स्टोरी दे रखी है। तो इस टाइम पे जब ये सब हो रहा था तो कौन से राजा जो है वो आपके विजिट करते हैं जहांगीर को, जब जहांगीर जो है ये फोर्ट की कंक्वेस्ट के बाद जो है वो विजिट करते हैं, वो है राजा ऑफ जनार्दन, राजा जनार्दन ऑफ चंबा। ये हम ऑलरेडी जो है जब हमने हिस्ट्री का टॉपिक पढ़ा था वहां पे भी पढ़ा था, हम कांगड़ा में भी पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे वही जगत सिंह जो है जब उनके पास पावर आ जाती है, उनको दिखता है कि कैसे जो है मुगल में कि उन्होंने जब मदद की थी जहांगीर के टाइम पे फोर्ट को कराने की, तो उनके पास पावर आ जाती है और बड़े वो खुश हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो है जगत सिंह जो है वो नूरपुर में, चंबा में जो है वो फोर्ट ऑफ तारागढ़ बनाते हैं, ठीक है। नूरपुर के जो जगत सिंह है वो इसके बाद जो है तारागढ़ फोर्ट बनाते हैं। और जनार्दन, जनार्दन के टाइम पे क्या होता है, जनार्दन के टाइम पे ही ये जगत सिंह ऑफ नूरपुर जो है वो क्या करते हैं आपके चंबा पे हमला कर देते हैं। तो यहाँ पे फैक्ट यही है कि जनार्दन जो है वो आपके अकबर से मिलने जाते हैं और जगत सिंह ऑफ नूरपुर जो है वो अपना एक्सपेंशन कर रहे होते हैं, उनके पास पावर जो है उनको पसंद नहीं आती, वो और पावर लेना चाहते हैं। तो यहाँ पे वो जो है जगत सिंह ऑफ नूरपुर जो है वो आपके जनार्दन के साथ बैटल करते हैं। इस बैटल का नाम है battle of Dhalog. Battle of Dhalog जो है जनार्दन और जगत सिंह ऑफ नूरपुर के बीच में होती है। यहाँ पे जगत सिंह ऑफ नूरपुर क्या करते हैं, जीत जाते हैं। जगत सिंह ऑफ नूरपुर जो है जीत जाते हैं और जनार्दन यहाँ पे मर जाते हैं। पर जनार्दन के टाइम पे उनके कोई हायर नहीं होता है, तो ये जगत सिंह को कोई डर नहीं होता है। जगत सिंह जो है वो आपके चंबा को ऑक्यूपाई कर लेते हैं। तो याद रखना जनार्दन बैटल ऑफ धनो धलोग के बाद जो है वो जगत सिंह ऑफ नूरपुर के अंडर जो है वो चंबा आ जाता है और ये फोर्ट ऑफ तारागढ़ भी बनाते हैं। बट यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज होती है कि जनार्दन जब जनार्दन जो होते हैं उनके टाइम पे उनकी वाइफ जो होती है वो प्रेग्नेंट होती है, ठीक है। तो जगत सिंह जो है वो हमेशा वॉच रखने के लिए बोलते हैं कि जैसे ही इनका बड़ा बेटा बड़ा होगा तो हम उसको उठा के ले जाएंगे, क्योंकि वही अगर आपके आपको पता है कि चंबा के राजा का कोई आगे बेटा भी है तो ऑब्वियसली वो लड़ाई करेगा और अपने जो स्टेट है चंबा को उसको छुड़ाना चाहेगा। तो यहाँ पे वही होता है, आपके जनार्दन के बेटे जो है वो बड़े हो, पृथ्वी सिंह बॉर्न होते हैं, तो जनार्दन के बेटे थे पृथ्वी सिंह, तो ये छोटे थे तो इनको जो है बटलू, इनकी नर्स का नाम था बटलू, वो उनको जो है छू मतलब एस्केप करा के मंडी ले जाती है, क्योंकि जगत सिंह ऑफ नूरपुर की नजर होती है उनपे। तो यहीं पे बैक स्टोरी यही चल रही होती है कि आपके जो है जगत सिंह जो है वो एक्सपेंशन कर रहे होते हैं और बाद में वो जगत सिंह जो है वो मुगल अथॉरिटीज के अगेंस्ट ही जो है आपके जो है हमला कर देते हैं, जैसे बिधि चंद ने किया था, ठीक है, बिधि चंद ने किया था, सूरजमाल ने किया, वैसे ही जगत सिंह जो है वो भी आपके एम्परर के अगेंस्ट जो है वो जंग छेड़ देते हैं, शाहजहां के अगेंस्ट। शाहजहां जो है उस टाइम पे मुराद बख्श को भेजते हैं जगत सिंह के अगेंस्ट रिवोल्ट करने के लिए। इस टाइम पे जब जगत सिंह ऑफ नूरपुर मुगल अथॉरिटीज के साथ लड़ रहे होते हैं तो पृथ्वी सिंह इस चीज का फायदा उठाते हैं और जहां पे बटलू उनको ले गई होती है मंडी में, उन राजा की मदद से हेल्प मांगते हैं अपनी टेरिटरी छुड़वाने को। तो पृथ्वी सिंह के पास जो है चंबा वापस आ जाता है जगत सिंह ऑफ नूरपुर के हाथों से निकलकर। यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट यही था। और याद रखना पृथ्वी सिंह, पृथ्वी सिंह क्या करते हैं, पृथ्वी सिंह हेल्प तो लेते हैं मंडी ऑफ सुकेत के साथ में वो संग्राम पाल ऑफ बसोली को भी बोलते हैं कि प्लीज मेरी मदद के लिए आ जा। तो बसोली जो है उनकी मदद के लिए आता है, बोलते हैं कि ठीक है कि अगर तू मेरी मदद के लिए आएगा तो जो मैं परगना ऑफ भलाई, एक परगना होता है उनके टाइम पे बसोली के पास, चंबा के पास, तो बोलते हैं कि मैं तुझे भलाई परगना दे दूंगा। तो ठीक है, तो यहाँ पे जो है संग्राम पाल ऑफ बसोली इनकी मदद कर देते हैं और ये इनको भलाई परगना दे देते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है आपके पृथ्वी सिंह के टाइम पे है कि इनके टाइम पे जो है स्टेट ऑफिसेज बने हैं चूरा एंड पांगी में, वेरी इंपॉर्टेंट। पृथ्वी सिंह जो है वो दिल्ली दरबार जो है वो आपके दिल्ली दरबार नहीं सॉरी दिल्ली जो है वो नाइन टाइम्स विजिट किए हैं शाहजहां के टाइम पे। याद रखना प्रताप सिंह वर्मन अकबर के टाइम पे थे, पृथ्वी सिंह जो है वो शाहजहां के टाइम पे है। तो आज की डेट में जो चंबा के जो आइडल है रघुवीर सिंह, रघुवीर देवता जी जो है वो माने जाते हैं कि वो जो है शाहजहां के टाइम पे ही, एम्परर के टाइम पे ही, एम्परर ने जो है किसी ओकेजन्स पे उनको जो है पृथ्वी सिंह को सौंपा था। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। तो रघुवीर आइडल जो है वो शाहजहां से एफिलिएटेड है। शाहजहां ने पृथ्वी सिंह को वो आइडल सौंपा था जब वो वहां पे गए थे। तो आज की डेट में जो भी ये फेस्टिवल्स होते हैं वहां पे जो है रघुबीर, ये राम भगवान से एफिलिएटेड है, तो उनके साथ इनको जोड़ा जाता है। Next important and last part of आज की क्लास का हम यहाँ तक ही पढ़ेंगे। कल जो है हम आगे छतर सिंह पे कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे जो इनके टाइम पे इंपॉर्टेंट है कि इनकी जो नर्स थी बटलू, जो इनको जो है छुड़वा के जगत सिंह की नजरों से छुड़वा के इनको मंडी ले जाती है, कहा जाता है कि उन्होंने खाजीनाथ टेम्पल, हडिम्ब टेम्पल और सीताराम टेम्पल जो है वो इनकी जो नर्स है बटलू उनके द्वारा कंस्ट्रक्ट किया गया है। तो ये जो था आपका चंबा टॉपिक था।